दोस्तों, आज गन्ने के एक ऐसे दमदार और असरकारक कीटनाशक के बारे में जानकारी साझा करेंगे। यदि आपने इसका प्रयोग कर लिया तो आपके गन्ने की फसल में किसी प्रकार के कीड़े नहीं लगेंगे, चाहे वो ज़मीन के अंदर लगने वाले हों, तने के अंदर लगने वाले हों, या गोप के अंदर लगने वाले हों, या पत्तियों पर लगने वाले हों। किसी प्रकार के कीटों का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। यानी कि आपने यदि इसका एक बार प्रयोग कर लिया तो आपकी फसल लंबे समय तक, यानी कि तीन से चार महीने तक कीड़ों से सुरक्षित रहेगी। यानी कि आपका जो खर्चा है एक बार करने के बाद बार-बार खर्चा नहीं करना पड़ेगा। और दोस्तों, इसी प्रकार के वीडियो चैनल पर अपने आने वाले हैं, उन वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करते हुए इसे ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन समय से मिल जाए। तो दोस्तों, ये जो कीटनाशक है इसमें दो दो टेक्निकल होते हैं। एक होता है Chlorantraniliprole, ये होता है आठ पॉइंट आठ परसेंट, और दूसरा Thiamethoxam, ये होता है सत्रह पॉइंट फाइव परसेंट। तो ये जो दो कीटनाशकों का ये मिश्रण है और इस मिश्रण को आपने प्रयोग कर लिया तो ये लंबे समय तक असर देता है। और दोस्तों, जैसे कि जो Chlorantraniliprole है वो अपने कोराजन में भी आता है और उससे संबंधित दूसरे जो कीटनाशक दूसरे कंपनियों जो ब्रांड बनाए हैं उनमें भी आता है। और जो Thiamethoxam है ये शग्गान में भी आता है और कंपनियों के इससे संबंधित जो कीटनाशक है इसके ब्रांड हैं उसमें भी आता है। तो इसका जो असर होगा वो डबल असर होगा। और जैसा कि हम आप सब जानते हैं, जब हम Chlorantraniliprole लगाते हैं अपनी फसल में तो उसका जो असर होता है वो लंबा समय का होता है। और ये कीड़े पर जो लेयर बनी होती है जिससे कोई दवाई प्रवेश नहीं कर पाती है, तो ये उस लेयर को तोड़ देता है और कीड़े में प्रवेश कर उसको जो लकवा मार देता है। यानी कि जब एक बार प्रयोग कर दिया तो ये कीट जो होते हैं ये लकवे से ग्रसित हो जाते हैं और ये हमारी फसल को खाना बंद कर देते हैं और खाने में के बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। इसी प्रकार Thiamethoxam होता है, उसका भी इसी प्रकार का असर है और ये भी इस प्रकार को प्रयोग करने से इसे कीड़े हैं जितने भी प्रकार के उनको लकवा मार जाता है और धीरे धीरे जो है ये मर जाते हैं, क्योंकि ये उसके बाद खा नहीं पाते हैं और खाने के अभाव में इनकी मृत्यु हो जाती है। और दोस्तों, इसका जो असर है वो लंबे समय का होता है। और दोस्तों, इस दवाई का नाम है बोलियम फ्लेक्सी।
और दोस्तों ये सिंजेंटा कंपनी की आती है और इसका असर बहुत लंबा है। और दोस्तों ये जो अब तक का जो आने वाला कीटनाशक है सबसे प्रभावशाली है, सबसे असरकारक है और सबसे लंबे समय तक इसका असर रहता है। यदि आपने इसका प्रयोग कर लिया तो आपकी गन्ने की फसल में किसी प्रकार का कीट नहीं लगेगा, चाहे वो जड़ में लगने वाले विभिन्न प्रकार के कीट हैं जो भूमि में लग जाते हैं, क्योंकि दोस्तों ये भूमि में भी प्रवेश कर जाता है और उसके जो कीट होते हैं ज़मीन के अंदर सब नष्ट हो जाते हैं और जड़ में जो कीट लगते हैं वो नष्ट हो जाते हैं और गन्ने के अंदर जो तने के अंदर हैं वो कीट भी मर जाते हैं और यहाँ तक कि गोब और पत्तियों पर लगने वाले विभिन्न कीट इससे मर जाते हैं। और दोस्तों विभिन्न प्रकार की इल्लियाँ हों जैसे हमने स्क्रीन पर दे रखी हैं, ये सब मर जाती हैं। और विभिन्न प्रकार के कीड़े हैं, चाहे थ्रिप्स है या ये हॉपर है, ये सब नष्ट हो जाते हैं और हमारी फसल लंबे समय तक विभिन्न प्रकार के कीड़ों से सुरक्षित रहती है। तो दोस्तों हमने और भी बहुत से कीटनाशक के बारे में आपको जानकारी दी है। ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपने पहले किसी दवाई का प्रयोग कर लिया तो इसका भी आपको करना है। यदि आपने एक किसी कीटनाशक का, अच्छे कीटनाशक का प्रयोग कर लिया है तो आपको इसको लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। और दोस्तों यदि नहीं किया है तो आप इसे लगा सकते हैं। और इसको लगाने का जो तरीका है वो ये है कि आपकी फसल जब दो से तीन महीने की हो जाए, यानी कि दो ढाई फीट की हो जाए, तो आपको इसे 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से लेकर 400 लीटर पानी में घोलकर आपको गन्ने की फसल की जो जड़ों में इसकी ड्रिंचिंग करनी है। दोस्तों इसका हमें स्प्रे नहीं करना है, इसका केवल जड़ों में इसकी ड्रिंचिंग करनी है। जो हमारा पंप होता है, जो मशीन होती है, उसकी आगे की नोजल उतार कर और हम गन्ने की फसल की जड़ों में इसकी ड्रिंचिंग करते हैं। और दोस्तों उसके 24 घंटे के अंदर एक सिंचाई की भी आवश्यकता होती है। स्प्रे के बाद एक सिंचाई करनी ज़रूरी होती है। और दोस्तों आपकी फसल लंबे समय तक सुरक्षित रहेगी। तो दोस्तों आप अंत तक चैनल पर बने रहे, वीडियो आप लगातार देखते रहे, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, अगले टॉपिक और नए वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। नमस्कार।